हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज हम करने वाले हैं टाटा विस्टा की सर्विस, और इस सर्विस में हम करेंगे oil change, diesel filter, oil filter change और एयर फिल्टर भी। तो ये है टाटा विस्टा, थोड़ी सी जंग लगी हुई, बाकी एक नंबर कंडीशन। तो इसका हम खोलेंगे अभी मुँह, सॉरी मतलब बोनट, और उसको मुँह बोनट को खुला ही रखेंगे। और इसका जो है इंजन बहुत मतलब ये हो गया है, ख़राब नहीं है इंजन, इंजन की कंडीशन बहुत अच्छी है, पावर वगैरह एक नंबर है। तो थोड़ा सा धूल है, बाकी इसमें ऑयल फ़िल्टर वगैरह भी चेंज करेंगे और डीज़ल फ़िल्टर भी करेंगे। उसका वीडियो नहीं बन सका, उसके लिए मैं आपको माफ़ी चाहूँगा। तो ये देखिए, अब बैटरी चेक करेंगे, बैटरी का वोल्टेज। सर्विस में ये भी इम्पोर्टेंट है कि बैटरी का एक बार वोल्टेज चेक कर ले, और इसमें जो वाटर लेवल है वो भी चेक कर ले। वाटर लेवल के लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, तो वो भी आप ज़रूर देखें। तो ये देखिए, इसका वोल्टेज जो है बारह पॉइंट एटी फाइव है, eighty five volt, eighty five volt नहीं, twelve point eighty five volt. तो ये जो है बैटरी अच्छी है, नई बैटरी है, तो वोल्टेज तो सही होगा। तो इसके वाटर लेवल का भी वीडियो मैं बनाऊंगा, तो ये सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। तो ये जो है इसको बैटरी को खोलेंगे हम, क्योंकि डीजल फ़िल्टर वगैरह भी चेंज करना है। खोलना इम्पोर्टेंट नहीं है, सिर्फ आपको अच्छे से दिखाने के लिए मैंने खोला था, और वो वीडियो ही शूट नहीं हुआ क्योंकि सब लोग थोड़े जल्दी में थे इसलिए। तो ये जो है दोनों खोलने के बाद, नट खोलने के बाद नीचे जो है तो पहले नीचे के स्टड निकालने से पहले ऊपर की जो पट्टी है वो खोलनी पड़ेगी। ऊपर उठाने के बाद वो खुल जाएंगी, और फिर बैटरी उठाने के बाद नीचे के दो स्टड है वो खींच लेना। और मैंने जो कनेक्टर है वो भी निकाल लिए हैं। और कनेक्टर लगाने से पहले डब्ल्यू डी फोर्टी भी मार लेना चाहिए। डब्ल्यू डी फोर्टी या अगर आपके पास कोई इलेक्ट्रॉनिक जो स्प्रे आते हैं वो है तो ग्रीस वगैरह इलेक्ट्रॉनिक। और ये देखिए, ये खोल लिया है मैंने, और इसको अच्छे से यहाँ पे लगा लेंगे। और वो जो स्टड है वो भी मैं बैटरी के ऊपर रख देता हूँ। तो मैंने बैटरी निक-, बैटरी के ये निकालने के बाद एक भी एक बार मैंने इग्निशन चालू बंद कर लिया था, जो भी करंट है वो चला गया होगा, इसलिए टच नहीं होना चाहिए, पर अगर हो गया तो कोई बात नहीं। और अब हम खोलेंगे एयर फ़िल्टर।
और एयर फ़िल्टर खोलने के लिए जो एक स्क्रू है वो खोलेंगे। यहाँ पे टोटल एक, दो, तीन और चार चार, पाँच स्क्रू है स्क्रू है। और होस पाइप का जो एक है, इनटेक होस पाइप का, जो मैनीफोल्ड टर्बो की तरफ़ जाता है, उसकी जो ये क्लिप है वो भी खोलना पड़ेगा। तो वो ये देखिए, ऐसे जो नट खोलेंगे तो ये जो क्लिप है खुलते जाएँगे धीरे धीरे तो बाद में खोल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक जो, यहाँ पे एक स्क्रू है और इस साइड में एक है, एक, दो, ये एक यहाँ पे मेरे इसमें नहीं है पर रहता है, एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच स्क्रू है। तो ये पाँच खोलने के बाद एयर फिल्टर जो है वो बाहर निकल जाएगा। और ये जो है एक होस पाइप का, तो ये जो है ये पूरा मैं अच्छे से साफ़ कर लूँगा और एयर फिल्टर कुछ काम का नहीं इसलिए फेंक दिया। दूसरा डालने वाला है, इसमें टेस्ट वगैरह करने की कोई ज़रूरत नहीं। और ये देखिए मैनीफोल्ड में कितना कचरा है, ऑयल ऑयल जैसा ग्रीस जैसा कुछ है। और ये देखिए ये जो एयर फिल्टर बॉक्स है ये भी मैं निकालने के निकाल के साफ़ करूँगा। और ये ऑयल डालने का और ये जो है चेक करने के लिए ऑयल गेज। तो इसमें मैंने जो है कूलेंट में भी मतलब इसमें रिजर्वायर में भी थोड़ा डिस्टिल वाटर डाला है, बाकी इसमें कूलेंट बराबर है। और पिछली सर्विस को रेडिएटर मैंने साफ़ किया था, तो इसमें कूलिंग का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये बम्पर मैंने खोल दिया है पूरे स्क्रू वगैरह बम्पर के और नट वगैरह खोलने के बाद ये जो है खुल गया बम्पर और ये बाजू में रख दूँगा। जो फेंडर लाइन वगैरह होती है सब, सभी के स्क्रू खोल दिए है। और ये देखो हॉर्न गिर गया, इसका गलती से खोल दिया नट, तो यहाँ पे अच्छे से रख दूँगा। ये देखिए टाटा विस्टा में दो हॉर्न के लिए कपलर दिए हुए और इसमें फॉग लाइट भी नहीं है, पर फॉग लाइट के लिए भी यहाँ पे कपलर दिए है, इनके सबको लगाना हो तो मतलब कोई वायरिंग इधर उधर करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे बहुत अच्छी बात लगी टाटा विस्टा में सभी मतलब वायरिंग का इसमें तो कोई दिक्कत नहीं लगी मुझे। तो ये देखिए ये एयर फिल्टर बॉक्स है, इसमें एक ही स्क्रू लगा है, पता नहीं यहाँ इसकी सर्विस कहाँ हो रही थी। तो ये देखिए यहाँ पे एक स्क्रू है और एक ही स्क्रू मतलब सॉरी नट है और एक ही नट पे ये पूरा बॉक्स है। और नीचे एक होस पाइप है, वो खोलने के बाद ये बॉक्स बाहर निकल जाएगा। और ये देखिए ये हम खोलेंगे अभी ड्रेन बोल्ट का नट, ड्रेन बोल्ट। और इसके लिए ये देखिए मैंने खोल दिया, ये थोड़ा सा स्लिप हो गया पर खुल गया है नट। तो इसके नीचे अभी जो है ऑयल पैन है वो लगाएंगे और पूरा जो ऑयल है वो निकाल लेंगे। गाड़ी जो है मैंने थोड़ी सी जैक की है क्योंकि नीचे जगह नहीं थी, इसलिए थोड़ी थोड़ी सी लिफ्ट की है, बाकी ज़्यादा नहीं की। और जब ऑयल निकालेंगे तभी नीचे कर लेंगे कि पूरा ऑयल ड्रेन हो जाए, इसलिए। क्योंकि ऑयल चेंज ऑलमोस्ट दस हज़ार या दस हज़ार दस हज़ार या एक साल पे करना चाहिए। तो इसका जो एक साल है वो तो होने का है, पर दस हज़ार हो गए, इसलिए ऑयल चेंज करना पड़ेगा। ऑयल की कंडीशन आप देख सकते हैं। इसका इंजन फ्लश भी करना चाहता था पर इंजन फ्लश मिला नहीं, इसलिए रह गया। तो अभी नीचे कर लेंगे गाड़ी, तो पूरा जो ऑयल है वो निकल जाएगा। देखिए ऑयल निकल रहा है, तो इसको जो है वो निकलने देते हैं अच्छे से। पूरा ऑयल जितना ऑयल निकले उतना अच्छा है। गाड़ी में ज़्यादा ऑयल नहीं रहना चाहिए। कैमरा आज बहुत गिर रहा है, ये तीसरी बार है गिरा। तो ये देखिए ये ऑयल डालने का जो कैप है, ऑयल फिल का कैप, वो निकाल दिया है। और जो ऑयल गेज है वो भी निकाल दिया है यहाँ से। तो ये साफ़ कर लेंगे अच्छे कपड़े से। मेरे पास बहुत साफ़ और सुथरा कपड़ा है, तो इससे पूरा नहीं लगाना है, थोड़ा सा लगा के छोड़ दीजिए। और उसके बाद ये जो ऑयल फिल कैप है उसको भी अच्छे से साफ़ कर लेना है। इसको जो ओरिंग है वगैरह साफ़ कर लेना है इसको। और जो ये यहाँ से जो ऑयल डालते हैं उसको भी मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो ये जो ड्रेन बोल्ट है इस, इसके ऊपर जो है मैग्नेट लगा हुआ है, तो इसको भी साफ़ कर लेना है। जो कॉपर ओरिंग है, कॉपर वॉशर जो है सॉरी, उसको भी साफ़ कर लेना है। और लगाते वक्त इस पर जो मैग्नेट पे नहीं, जो वॉशर है उस पर थोड़ा सा ऑयल लगाना है। और फिल कैप पे भी जो ओरिंग है वहाँ पे भी थोड़ा सा ऑयल लगाना है, मतलब टाइट करते हो डैमेज नहीं होगी। और ये देखिए आपको बता देता हूँ कि डीजल फ़िल्टर कैसे खोलना है। वहाँ पे जो एक स्क्रू है, नट है वहाँ पे लंबा वाला, वो खोलना है। और ये ऑयल फ़िल्टर है, ऑयल फ़िल्टर के लिए अलग एक आ, ये लगता है, टूल लगता है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो ये बहुत अच्छा है। चे, बहुत लोग चेन का यूज़ करते हैं, चेन से बहुत अच्छा लगा मुझे मुझे रबर का। तो ये यहाँ से खोलने की कोशिश कर तो खुलेगा नहीं, पर खोलने की कोशिश करता हूँ।
नहीं, यहाँ से खोलना है जमा तो आपको दिखा देता हूँ कि ये कैसे खोलना है डीजल फ़िल्टर। तो डीजल फ़िल्टर का ये जो खोल लेना है और उसके बाद बीच में डीजल फ़िल्टर होगा उसको आप निकाल के अलग कर लेना है, दूसरा डाल देना है। उसके बाद उसको तीनों चारों जो ओरिंग है वो लगा लेना है। सिंपल है। अभी मैं इसमें ऑयल डाल देता हूँ। सर्वो का पंद्रह डब्ल्यू चालीस, फिफ्टीन डब्ल्यू फोर्टी ऑयल है, जो टर्बो डीजल इंजन के लिए है, मतलब टी डी I engine के लिए। ट्रक में भी लगता है यही यूज़ होता है क्योंकि इस पर ट्रक का था, ट्रक में भी पंद्रह डीजल इंजन है तो पंद्रह डब्ल्यू चालीस ही यूज़ होगा। डीजल गाड़ियों के लिए पंद्रह डब्ल्यू चालीस एक अच्छा ऑयल है। तो ये देखिए ये ऑयल है। तो यहाँ पे मैं जो सर्विस के लिए आया हूँ वहाँ पे कस्टमर बहुत जल्दी जल्दी कर रहे थे, इसलिए ये देखिए गिर गया थोड़ा सा ऑयल और ड्रेन बोल्ट भी लगाना भूल गया मैं, मेरी गलती है वो, क्योंकि जल्दी हो रही थी इसलिए ड्रेन बोल्ट लगाने भूल गया और थोड़ा सा ऑयल गया, ज़्यादा नहीं गया। भगवान की कृपा है कि ज़्यादा ऑयल नहीं गया। और ये देखिए अभी मैं आराम से करूँगा, आराम से ऑयल डाल दिया है। पूरा ऑयल डालने के बाद कैप वगैरह अच्छे से लगा लूँगा और ये जो ये पूरा साफ़ कर लूँगा। और बस यही था आज के वीडियो में। तो ये बेसिक सर्विस थी, मैंने पूरा नहीं दिखाया क्योंकि आपको पता रहा हो कि जल्दी हो रही थी इसलिए पूरा नहीं दिखा पाया। पर जो मेन मेन है वो आपको दिखा दिया, ऑयल चेंज वगैरह या ऑयल फ़िल्टर कैसे खोलना है। और ऑयल फ़िल्टर जब आप चेंज करेंगे तो उसके ओरिंग पे थोड़ा सा ऑयल लगाने लेना है, नया या पुराना वाला। और ऑयल देखिए पूरा डाल दिया है मैंने। तो मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में ऐसे ही कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।